नमस्कार, आज हम 7 जनवरी 2021 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, प्रेस the bell icon और वीडियो को लाइक भी कीजिए। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में एशियाई वाटर बर्ड जनगणना 2020 आयोजित किया गया? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, आंध्र प्रदेश में कंडक्ट हुआ है एशियन वाटर बर्ड सेंसस 2020। और जो लगभग यह ये जो जनगणना की गई है वाटर बर्ड की, वो लगभग 24 साइट्स पर की गई है, जैसे कि Coringa wildlife sanctuary, Kolleru lake, Krishna sanctuaries. और ये जो जनगणना है वो जो एक्सपर्ट्स हैं बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के, उनके द्वारा की गई। आंध्र प्रदेश जिसकी कैपिटल अमरावती है, यहाँ के chief minister Jagan Mohan Reddy, governor यहाँ के विश्वभूषण हरिचंदन हैं। आंध्र प्रदेश में जो नेशनल पार्क है वो Rajiv Gandhi Rameshwaram national park, Shri Venkateswara national park, Mouling national park और पापीकोंडा नेशनल पार्क है। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से किस इंस्टीट्यूट के द्वारा डेवलप किया गया है स्वस्थ वायु नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर? तो ये जो वेंटिलेटर है जिसका नाम है स्वस्थ वायु, यह किसके द्वारा डेवलप किया गया है? तो इसका सही आंसर है option A, C S I R N A L. इस इंस्टीट्यूट के द्वारा डेवलप किया गया है एक वेंटिलेटर है, ठीक है, जिसका नाम क्या है, स्वस्थ वायु। कोरोना के टाइम पर आपको पता ही है कि वेंटिलेटर की कितनी ज़रूरत पड़ रही है, ठीक है, तो उसी को देखते हुए जो C S I R N A L, ठीक है, ये जो इंस्टीट्यूट है council for scientific and industry industrial research का नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरीज के जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने एक इंडिजीनियसली डिजाइंड एंड डेवलप्ड एक non invasive bi level positive airway pressure ventilator जो है, जिसका नाम उन्होंने स्वास्थ्य वायु रखा है, वह विकसित किया है। तो यहाँ पर आपको याद जो रखना है वो ये रखना है कि सी एस आई आर की फुल फॉर्म क्या है, council for scientific and industrial research, जिसकी लेबोरेटरी कौन सी है, नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरीज के जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने स्वदेश निर्मित एक इंडिजीनियस, ठीक है, डिज़ाइन किया एक वेंटिलेटर, और उन्होंने इसका डिज़ाइनिंग भी इंडिजीनियस है और ये डेवलप भी पूरी तरीके से इंडिजीनियस ही किया गया है, और उसका नाम आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि recently with which country India has signed MOU on partnership in specified skilled worker. यहाँ पर बात की जा रही है कि भारत ने अभी हाल ही में किस कंट्री के साथ एक एमओयू साइन किया है जिसमें दोनों कंट्रीज मिलकर स्पेसिफाइड स्किल्ड वर्कर, ठीक है, इस फील्ड में काम करेंगी, निर्दिष्ट कुशल श्रमिक। तो इसका जो सही आंसर है वो है जापान। जापान और इंडिया के बीच में एक पार्टनरशिप हुई है, ठीक है, पार्टनरशिप को लेकर एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है। यहाँ पे याद ये रखना कि किस फील्ड में, स्पेसिफाइड स्किल्ड वर्कर, ठीक है, वर्कर को स्किल कैसे करना है उनको एक पर्टिकुलर फील्ड में, उसको लेकर पार्टनरशिप की गई है। ये आप मैप देख सकते हैं जापान, जापान में वैसे कई सारे जो हैं आइलैंड है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो मेन जो आइलैंड है वो है होक्काइडो, होन्शू, ये आप मैप में दिखाती हूँ लोकेशन, ठीक है, होक्काइडो, देन होन्शू, शिकोकू और काइशू, ठीक है, ये मेन है, जिसमें से आज जो जापान की जो कैपिटल है टोक्यो, वो होन्शू आइलैंड पर ही है, ठीक है, ये होन्शू आइलैंड पर टोक्यो। यहाँ पर एक माउंट फूजी, एक वॉल्केनिक एक्टिव वॉल्केनो है माउंट फूजी, इसी के पास एक लेक भी है, लेक विवा। यहाँ पे Pacific Ocean, Sea of Japan, Sea of Okhotsk, East China Sea और यहाँ पे आप फिलीपींस सी। कैपिटल जो है वो टोक्यो है जो कि होन्शू आइलैंड पे है, और प्राइम मिनिस्टर जो है जापान के वह योशिहिडे सुगा है। अगला क्वेश्चन है कि रिसेंटली अभी हाल ही में हेल्थ मिनिस्ट्री ने डेवलप किया एक मल्टी डिसिप्लिनरी टीम, ठीक है, केरला और हरियाणा में किस लिए एक बीमारी जो है, ठीक है, वो बहुत तेज़ी से फैल रही है, ठीक है, तो उसी के लिए एक बहु विषयक टीम जो है वह तैनात की गई है केरला और हरियाणा में। तो उस बीमारी का नाम क्या है? तो इसका सही नाम है option C, avian influenza. Avian का मतलब होता है बर्ड, ठीक है, और इन्फ्लुएंजा का मतलब क्या होता है? फ्लू, तो इसे क्या बोलते हैं? बर्ड फ्लू। तो इसका सही आंसर है या फिर H five N eight avian influenza bird flu, ठीक है। तो हाल ही में स्वास्थ्य मंत्रालय ने एवियन इन्फ्लुएंजा के जवाब में केरल और हरियाणा में एक बहुविषयक टीमों को तैनात किया है। ये ठीक है, यहाँ पर हमने ये इन्फॉर्मेशन भी देखी, ठीक है, एवियन इन्फ्लुएंजा जो कि मैंने उसको बताया भी आपको कि एच फाइव, ठीक है, एच फाइव एन एट के नाम से भी, बर्ड फ्लू के नाम से भी मतलब इसे जाना जाता है, ठीक है। ये मेनली जो है वो बर्ड के थ्रू जो है वह फैलता है, ठीक है। अगर कंटामिनेटेड बर्ड के अगर कांटेक्ट में अगर कोई ह्यूमन आ जाता है, पर्सन आ जाता है, तो उसे भी यह स्प्रेड हो जाता है। पर्सन टू पर्सन भी यह बीमारी जो है वह ट्रांसमिट हो जाता है। ये जो वायरस एक्चुअली वायरस से होता है, ठीक है, तो ये वायरस जो है वो पर्सन टू पर्सन भी जो है एक दूसरे के कांटेक्ट में आने से भी स्प्रेड होता है। और अभी एक्चुअली ये भी बताया जा रहा है कि अभी हाल ही में हमने आपके साथ डिस्कस किया था कि हिमाचल प्रदेश की, ठीक है, कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो पोंग डैम लेक में कई सारी बर्ड्स जो मर गई हैं, ठीक है, तो उसका जो कारण है वो भी यही है, एवियन इन्फ्लुएंजा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो करते हैं, ठीक है। हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने 450 किलोमीटर लंबी कोच्चि मैंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया है। यहाँ पर कौन सी पाइपलाइन की बात की जा रही है? Natural gas pipeline Kochi to Mangalore, ठीक है। कोची कहाँ पर है? केरला में। मैंगलुरु कहाँ है? कर्नाटका में। तो यह निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाई जा रही है? ये पूरी जो एक तरह से आप कह सकते हो ये जो पूरा कोची से लेकर मैंगलुरु नेचुरल गैस पाइपलाइन किसके द्वारा बनाया जा रहा है, ये पूरा ही नेचुरल गैस का कॉरिडोर। तो इसका जो सही आंसर है वो गेल है, ऑप्शन ए। ठीक है, गेल लिमिटेड कंपनी के द्वारा पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, ठीक है, जिसके द्वारा ये पूरा नेचुरल गैस पाइपलाइन कॉरिडोर बनाया जा रहा है जो कि कोची और मैंगलुरु के बीच में होगा। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेट किया है। ये कितने किलोमीटर है ये याद रखना, कई बार लोकेशन मतलब पूछ लिया जाता है कितने किलोमीटर का ये पूरा रूट होगा, तो 450 किलोमीटर का होगा Kochi Mangaluru natural gas pipeline, ठीक है, जिसका जिसका जो इनॉग्रेशन है वो वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा किया गया। ठीक है, ये जो इवेंट है ये काफ़ी ज़्यादा एक तरह से आ, पत, मतलब माइलस्टोन है। ठीक है, अगर one nation one gas grid की बात करें, क्योंकि जो सेंटर एक्चुअली जो नेशन की जो गवर्नमेंट है वो वर्क कर रही है one nation one gas grid, कि पूरे नेशन में एक गैस ग्रिड किया जाएगा जिससे सारा जो कंट्री है वो one nation one gas grid से ही कनेक्टेड होगा। ठीक है, एक ही लाइन के थ्रू सबको पूरी कंट्री को कनेक्ट करना। अब यहाँ पे कुछ पाइपलाइन के बारे में जानते हैं। ये जो पाइपलाइन है, ठीक है, वह कैरी क्या करेगी, नेचुरल गैस कहाँ से कैरी करेगी, केरला के कोची से, फिर उसके बाद एर्नाकुलम, त्रिशूर, पलक्कड़, मालापुरम, कोझिकोड, कन्नौर, कासरगोड डिस्ट्रिक्ट में से होते हुए यह मैंगलुरु के दक्षिण कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट, कर्नाटका के जो दक्षिण कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट में जो मैंगलुरु है वहाँ तक ले जाएंगे यहाँ पे गैस को। किसके द्वारा बिल्ड किया जा रहा है, गेल इंडिया लिमिटेड के द्वारा। ये कैरी क्या करेगी, नेचुरल गैस, ठीक है, from the LNG regasification terminal जो कोची में है वहाँ से ये कैरी करेगी नेचुरल गैस को। पाइपलाइन जो है वो सप्लाई करेगी एक एनवायरनमेंट फ्रेंडली पीएनजी। अगला क्वेश्चन है कि which state has become the first state to complete one nation one ration card reforms. तो यहाँ पे बात की जा रही है, देखो आजकल इंडिया में बहुत इस कॉन्सेप्ट पे बात किया जा रहा है कि one nation one country, one nation one ration card. अभी हमने देखा वन नेशन, ठीक है, वन गैस ग्रिड, ठीक है, और राशन कार्ड के लिए भी जो स्टार्ट किया गया है, ठीक है, one nation one ration card. तो ये जो है ये रिफॉर्म्स काफ़ी ज़्यादा लाए जा रहे हैं, इससे शो भी होता है कि यूनिटी और सब कुछ एक है, ठीक है। तो यहाँ पे बात की जा रही है कि कौन सा स्टेट है, तो ये है हमारे ऑप्शन सी, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश। दोनों ही स्टेट जो है वह फर्स्ट स्टेट होंगे, फर्स्ट मतलब दोनों ही पहले नंबर पे एक्चुअली जिन्होंने कंप्लीट किया है one nation one ration card reforms. जो राशन कार्ड को लेकर जो रिफॉर्म्स लाए जा रहे थे, अभी कुछ दिन पहले आपने भी न्यूज़ सुनी होंगी कि एक ही राशन कार्ड से आप पूरे कंट्री में कहीं भी राशन खरीद सकते हैं। पहले क्या होता था कि आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं, ठीक है, आप वहीं से ही सिर्फ राशन ले सकते हो अपने राशन कार्ड पर, लेकिन अब आप किसी और भी स्टेट में हो तो वहाँ से भी आप अपना राशन कार्ड जो कार्ड मिलता है, ठीक है, और आधार कार्ड के थ्रू जो है वह राशन ले सकते हैं।
मध्य प्रदेश के बारे में कुछ स्टैटिक इन्फॉर्मेशन। गवर्नर यहाँ के आनंदीबेन पटेल और सीएम यहाँ के शिवराज सिंह चौहान हैं। यहाँ पे जो नेशनल पार्क है वो है कान्हा नेशनल पार्क, बांधवगढ़, पन्ना, सतपुड़ा, माधव, संजय, वन विहार और पेंच नेशनल पार्क है यहाँ पर। इसी के साथ अगर हम आंध्र प्रदेश के बारे में बात करें तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही आपके साथ डिस्कस किए थे ये सारी इन्फॉर्मेशन। इसकी कैपिटल अमरावती। अगला क्वेश्चन है कि 2021 और 22 के लिए फसाई द्वारा निर्धारित तेल और वसा में अनुमेय ट्रांस फैटी एसिड स्तर क्या है। यहाँ पे बात की जा रही है कि what is the permissible trans fatty acids level in oil and fat sets by FSSAI for 2021 and 2022। FSSAI की फुल फॉर्म जो है वो food safety standard authority of India है, जिनके द्वारा, ठीक है, अभी टारगेट किया जा रहा है ट्रांस फैट फैटी एसिड्स पर, ठीक है। तो इन्होंने जो लिमिट रखी है कि जो हमारा खाना होता है, ठीक है, जो फूड्स होते हैं उसके अंदर ऑयल और फैट को जो है वो कम करना, ये इनका ना टारगेट चल रहा है। तो इनका जो 2021 और 22 का जो टारगेट है वो है 2% और 3%, option B. Food safety standard authority of India जिन्होंने, ठीक है, जो अमाउंट कैप किया है ट्रांसी फैटी एसिड का, वो ऑयल और फैट्स में 3% 2021 में रखेंगे और 2022 में से 2% रखा जाएगा कि हम अपने खाने के अंदर जो ऑयल होगा या जो फैटी एसिड्स जो होंगे, ठीक है, वो 3% तक ऐड कर सकते हैं, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं। 2021, ठीक है, 2022 में सिर्फ 2% तक और भी इसको रिड्यूस करना, ठीक है। From the current permissible limit जो है, जो लिमिट जो है वो है 5% की, ठीक है। एक्चुअली 2011 में, ठीक है, इंडिया ने पहली बार पास किया था रेगुलेशन, ठीक है, कि सॉरी कि वो सेट करेगी ट्रांस फैटी एसिड्स लिमिट को, ठीक है। पहले उन्होंने 2011 में क्या रखा था कि हम 10% तक अपने जो खाना होगा उसमें ऑयल और फैट्स को 10% तक रखेंगे। फिर उसके बाद उन्होंने इसे रिड्यूस कर दिया कि 2015 में कि 5% तक रखेंगे, ठीक है। अभी जो टारगेट रखा है कि अब 2021 में कितना रखेंगे, 3%, और 2022 में खाने में जो फैट, जो हम ऑयल, मसाले, फैटी जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, वो कितने परसेंट तक, 2% तक। अगला क्वेश्चन जो है वो ये है, दक्षिण एशिया केंद्रित ऊर्जा सुरक्षा वास्तुकला के विकास के लिए, इंग्लिश में देखिए थोड़ा टफ है, ठीक है, South Asia group for energy for development of South Asia focused energy security architecture. यहाँ पे बात की जा रही है कि जो South Asia focused energy security architecture, जो हमारा साउथ एशिया है, ठीक है, उसके अंदर एनर्जी आर्किटेक्चर पे एक्चुअली बहुत ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है, मेन ये काम है, ठीक है। उसके लिए एक कमेटी बनाई गई और उसके जो हेड है वो कौन है, तो यहाँ पे बात की जा रही है कि जो सेज के हेड कौन बनाए गए हैं, ठीक है, South Asia group for energy के हेड कौन बनाए गए हैं और जिनका जो मेन डेवलपमेंट काम क्या होगा कि एनर्जी सिक्योरिटी आर्किटेक्चर पर मेन फोकस उनका होगा।
ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है राम विनय शाही। ठीक है, इन्हें क्या बनाया गया है? इन्हें South Asia group for energy के हेड बनाया गया है। और ये जो सैज है, ठीक है, सैज जो मेन क्या फोकस करेगा, उसका मेन फोकस होगा कि एनर्जी सिक्योरिटी आर्किटेक्चर पर काम करना साउथ एशिया के लिए, और जिसके हेड कौन है? राम विनय शाही। और यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि मेन काम क्या है, डेवलपमेंट ऑफ एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर। ठीक है, एनर्जी के इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट पर काम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि recently India has flagged off the, हाल ही में भारत ने गोवा के मोरमुगाओ बंदरगाह से कहाँ के लिए चालीसवें भारतीय वैज्ञानिक अभियान को हरी झंडी दिखाई है? तो भारत जो है, भारत का जो गोवा है, ठीक है, गोवा का जो एक पोर्ट है, पोर्ट का नाम क्या है, ठीक है, मोरमुगो मुगागो। ठीक है, याद ये क्वेश्चन सीधे भी आ सकता है आपके पास कि, कि ये जो पोर्ट है, ठीक है, ये पोर्ट कहाँ पर स्थित है, तो कहाँ पर है ये? गोवा में स्थित है ये पोर्ट। ठीक है, और यहाँ से चालीसवें भारतीय वैज्ञानिक अभियान को हरी झंडी दिखाई गई है। किसको दिखाई गई है? चालीसवां, ये फोर्टीन्थ भारतीय वैज्ञानिक अभियान है जिसे हरी झंडी दिखाई गई है। और कहाँ के लिए दिखाई गई है? ये जो अभियान है, ठीक है, वो कहाँ चल रहा है? तो इसका जो साइंटिफिक जो एक्सपीडिशन है वो अंटार्कटिका। ठीक है, हमारे यहाँ से एक जहाज है, ठीक है, वो जा रहा है, ठीक है, कुछ क्रू मेंबर्स को जो साइंटिस्ट हैं उनको लेकर जा रहा है। ठीक है, कहाँ पे जा रहा है? अंटार्कटिका जा रहा है। ठीक है, इसके बारे में कुछ हम और भी इंफॉर्मेशन जो है वो देख ही लेते हैं। ठीक है, ये चालीसवां इंडियन साइंटिस्ट एक्सपीडिशन है, ठीक है, जो कहाँ के लिए है? अंटार्कटिका। और कहाँ से गया है? गोवा के जो पोर्ट है मोरमुगो पोर्ट से यह गया है। ठीक है, चालीस expedition journey will be flagged off from, ठीक है, ये फोर्टीन है, यहाँ पे मैंने आपको बताई दिया पाँच जनवरी दो हज़ार इक्कीस को ये गया है, फोर्टी थ्री मेंबर्स को लेकर गया है। और यहाँ से एक्चुअली ये क्या काम करेगा वो देख लेते हैं। ठीक है, उससे पहले इंडिया के जो ऑलरेडी अंटार्कटिका जो कॉन्टिनेंट है वहाँ पर इंडिया के भी वैसे तीन स्टेशंस थे। ठीक है, एक है दक्षिण मैत्री, मैत्री और भारती, जिसमें दक्षिण मैत्री जो है वो बंद हो गया है। ठीक है, अब वहाँ पर दो जो है वो स्टेशन है जो कि ऑपरेटेड है, एक है मैत्री और एक है भारती। ठीक है, और यहाँ पे सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात ये याद रखना ये इंस्टीट्यूट की, ठीक है, N C P O R national centre for polar and ocean research, ये पूरे भारतीय अंटार्कटिक कार्यक्रम को, जितने भी अगर कोई भी प्रोग्राम होते हैं अंटार्कटिका पर, उसको मैनेज जो किया जाता है इंडिया में, वो इसी के द्वारा किया जाता है। इस बार एक बार और फुल फॉर्म बोल देती हूँ मैं इसकी, ठीक है, याद रखना, national centre for polar and ocean research. ठीक है, जो अंटार्कटिका पे जितने भी अभियान चलाए जाएंगे उन सभी को मैनेज इसी इंस्टीट्यूट के द्वारा किया जाता है। और यह किसके अंतर्गत काम करता है? यह मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंतर्गत काम करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि who has been elected as new president of All India Chess Federation. तो इसका सही आंसर है संजय कपूर। ऑप्शन बी जो है संजय कपूर जो है वह न्यू प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के। और कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था निम्नलिखित में से कौन कोविड नाइन्टीन के खिलाफ राष्ट्र का पहला स्वदेशी रूप से विकसित डीएनए वैक्सीन है? तो कौन सा है? जायकोव डी, जिसे जायडस कैडिला कंपनी के द्वारा विकसित किया गया है। ठीक है, ये इसको अभी हाल ही में drugs controller of general India के द्वारा अपने फेज थर्ड क्लिनिकल ट्रायल के लिए अप्रूवल मिल गया है। और याद रखना ये इंडिजीनियस है, सबसे मेन बात। ठीक है, और ये किस लिए है? कोरोना से लड़ने के लिए वैक्सीन है ये। ठीक है, नेक्स्ट जो है वो ये गलत है क्योंकि जस्टिस पंकज मित्तल जो है वह न्यू चीफ जस्टिस बने हैं जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख दोनों ही यूनियन टेरिटरी के, क्योंकि उनका एक ही हाई कोर्ट है। नेक्स्ट नेक्स्ट जो है वो बिल्कुल ठीक है कि असम राइफल स्कूल जो है वह नॉर्थ ईस्ट इंडिया का पहला खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल है। नेक्स्ट है ये गलत है क्योंकि थीम जो है ना वो ये नहीं है, इसकी जो थीम है वो है मेट्रोलॉजी फॉर इंक्लूसिव ग्रोथ करके है। ठीक है, मुझे भी एक्चुअली अभी याद नहीं आ रही है एक्चुअल क्या थी वो। ठीक है, तो अभी हम इसको इतने से याद रखते हैं। ठीक है, कुछ ऐसी थी metrology for inclusive growth for science type से। ठीक है, और ये बिल्कुल ठीक है कि जिब्राल्टर जो है वह सदर्न टिप पर स्थित है आइबेरियन पेनिनसुला के। हाँ, metrology for the inclusive growth of the nation, मैंने साइंस बोल दिया था शायद। ठीक है, metrology for the inclusive growth of the nation mat ये थीम है। ठीक है, एक बार मैं दोबारा ना यहाँ लिख देती हूँ। ठीक है, क्योंकि थोड़ी सी वो थी तो मुझे खुद भी नहीं एक बार वो हो रही थी। Metrology for the inclusive growth for the nation, यहाँ पे नेशन था। ठीक है, मैं साइंस बोल रही थी। आप सभी के लिए क्वेश्चन है कि डिजिटल भुगतान सूचकांक निम्नलिखित में से किसकी एक पहल है? आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। 6 जनवरी के रिवीजन क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है कि यूएसए के द्वारा मलाला यूसुफ जई स्कॉलरशिप एक्ट जो है वह लाया गया है ताकि जो पाकिस्तानी की जो पाकिस्तानी वुमेन्स जो हैं, ठीक है, और वो अगर हायर एजुकेशन करना चाहती हैं यूएसए में तो उनकी स्कॉलरशिप को और ज़्यादा एक्सटेंड कर दिया जा रहा है ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के लिए। अगला क्वेश्चन है कि मैक्सिको ने ज्वाइन किया है फाइव का फाइव आइज, ठीक है, फाइव आइज जो मैंने आपको बताया था, ठीक है, एक इंटेलिजेंस ग्रुप है, ठीक है, five developed highly developed countries का, ठीक है, और ये जो अभी सिक्स आई जो कंट्री ऐड हो रही है, एक्चुअली मैक्सिको या कोई और आंसर है वो आप देखेंगे इसका आंसर, ठीक है। तो जो भी कंट्रीज़ को सिक्स आई के रूप में ज्वाइन कर रही है तो उनका जो मेन टारगेट वो इसलिए है, मेन फोकस जो है वो ये देखा जा रहा है कि चाइना में, ठीक है, जिनजियांग जो प्रोविनेंस के अंदर जो उइगर मुस्लिम्स रहते हैं, ठीक है, जिनके साथ चाइना जो है बहुत बदसलूकी करता है, ठीक है, तो उसी को लेके जो रिपोर्ट जो है वह दी गई थी और ये सिक्स आई जो नेक्स्ट मेंबर जो इसमें ऐड हो रहा है फाइव आई इसमें और फिर ये सिक्स आई बन जाएगा। तो यहाँ पे जो मेन फोकस रहेगा वो ये रहेगा कि इनका मेन जो टारगेट रहेगा कि चाइना जो अपने जो उइगर मुस्लिम्स हैं, ठीक है, जो मुस्लिम आबादी चाइना में रहती है उन्हें उइगर्स के नाम से जानते हैं, ठीक है, तो उनके साथ जो व्यवहार कर रहा है तो उसी को लेकर जो है वह ऐड हो रहा है। नेक्स्ट जो है वो ये है कि सावरी रिवर जो है क्या वह कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरी है। यहाँ पर आप एक और बात बताएंगे, यहाँ पर मैंने आपको एक और रिवर बताई थी कि सावरी रिवर की ट्रिब्यूटरी कौन है, ठीक है, सावरी, क्योंकि सावरी रिवर तो खुद किसी की ट्रिब्यूटरी है, लेकिन एक और रिवर के बारे में मैंने आपको बताया था वो सावरी रिवर की ट्रिब्यूटरी है, आप वो भी बताएंगे, ठीक है। और अगर आपको ज़्यादा थोड़ा सा और भी अगर करना है तो आपने मुझे गोदावरी की लेफ्ट और राइट ट्रिब्यूटरी भी कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है राम तीर्थम टेम्पल, ठीक है, क्या ये कर्नाटका में स्थित है? आप इनके आंसर जो है वह कमेंट बॉक्स में दीजिए, ठीक है। और थैंक यू सो मच.